Welcome back दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। भाई आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो अब 2023 में भर्ती आने वाली है, क्या आप उस भर्ती को देख सकते हो, आपकी डेट ऑफ बर्थ कितनी है उसके आधार पर। और मैं आपको बता दूं भाई, ढाई साल से ज़्यादा का समय मुझे यूट्यूब पर हो चुका है, तो काफ़ी समय से ये मैसेज आते रहते हैं कि भाई मेरी डेट ऑफ बर्थ इतनी है, क्या मैं उस भर्ती में जा सकता हूं, मैं उस भर्ती के लिए एलिजिबल हूं। तो भाई क्या होता था कि काफ़ी भाइयों के हमारे पास मैसेज आते थे, फ़ोन भी आते थे। तो भाई हम क्या करते थे, सीधा हम कैलेंडर पे जाते थे और सीध फिर हम सर्च करते थे कि भाई का जन्म इतने दिन को हुआ है, उस दिन को हुआ है और आज क्या तारीख है, तो टोटल मिलाकर कितने साल हो गए, कितने महीने हो गए, कितने दिन हो गए थे। तब हम भाई को बताते थे, जिनको बताते थे कि भाई आप तेईस से प्लस के हो गए, आप भर्ती नहीं देख सकते हो, या आप अभी तेईस से छोटे हो तो आप भर्ती देख सकते हो। तो आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ मान लो कि तेईस है, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी डेट ऑफ बर्थ तेईस तारीख दूसरा महीना उन्नीस सौ सत्तानवे है, तो आप क्या भर्ती के लिए एलिजिबल हो जो 2023 में आएंगी। तो नीचे यहाँ पर और हमने दो डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है, इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है भाई दस तारीख, ठीक है, दस तारीख बारहवां महीना उन्नीस सौ निन्यानवे। फिर नीचे देख सकते हैं अट्ठाईस तारीख छठा महीना दो हज़ार एक। तो आपकी डेट ऑफ बर्थ भी है, तो क्या आप अगली भर्ती में जा सकते हो। तो देखो मैं यहाँ पर आपको पूरी जानकारी बताऊंगा। मैं यहाँ पर दोस्तों आपको लेके चलता हूँ सीधा क्रोम में, आप अपने मोबाइल पर भी ये सर्च कर लेना, आपको सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। तो आपको सीधा क्या करना भाई, गूगल खोल लेना या क्रोम खोल लेना, जो भी आपको खोलना है। और आप वीडियो मैं शुरू करूंगा, शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को कर दो लाइक, क्योंकि ये वीडियो सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो है। देखो मैंने ये वीडियो D D news sir से देखकर आपके लिए बना रहा हूँ, क्योंकि भाई जिसकी वीडियो देखते हैं वो गुरु होता है, क्योंकि उनसे हमें ज्ञान मिलता है। और मेरे जितने भी ज़्यादातर सब्सक्राइबर भाई थे उनका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट यही क्वेश्चन था कि सर मेरी डेट ऑफ बर्थ ये है कि क्या मैं जो 2023 में भर्ती आएंगी या इससे पहले जो अब दो हज़ार बीस में बाईस में भर्ती हुई है, ठीक है। तो क्या था कि काफ़ी भाइयों के मैसेज आते रहते थे। तो यहाँ पर देखो मैं आपको सब कुछ जानकारी बता दूंगा कि आप अगली भर्ती के लिए कैसे चेक कर सकते हैं कि मेरी एज इतनी हो चुकी है, मैं इतने साल इतने महीने का हो चुका हूँ। तो वीडियो को हम बताएंगे। तो देखो आप वीडियो को कर दो लाइक और चैनल को कर लो सब्सक्राइब, आगे वीडियो को शेयर कर देना। तो देखो यहाँ पर हमें क्या करना है दोस्तों, आपको क्रोम में चले जाना या गूगल पर सर्च कर लेना। तो ये मैंने फ़िलहाल अभी यानी कि आप देख सकते हैं बोर्ड पर ओपन किया हुआ है, ठीक है, ये स्मार्ट बोर्ड है, आप क्रोम में जाकर अपने मोबाइल पर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या लिखना है, एज कैलकुलेटर, एज कैलकुलेटर लिखना है। और दोस्तों आपको क्या कर देना है, इसको सीधा सर्च कर देना। फिर आपके भाई क्या होगा, आपके मोबाइल पर वो टैब ओपन हो जाएगा, ठीक है। फिर आपको क्या करना है दोस्तों, देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे फर्स्ट वाला एज कैलकुलेटर जब हम सर्च करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर ये वाला आपके सामने ओपन हो जाएगा और इसको हमको कर देना है ओपन। तो देखो ये इस हिसाब से आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। मोबाइल में भी आपको जब देखोगे तो आपको सब कुछ इसी हिसाब से दिखेगा। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ। आपको दोस्तों अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालनी है। तो मेरी डेट ऑफ बर्थ क्या देखो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। मैं यहाँ पर अपना जैसे कि मेरा जो जन्म हुआ था दोस्तों वो हुआ था मेरा फरवरी में, ठीक है। और कौन सी डेट को हुआ था, डेट हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। आपने मेरे डॉक्यूमेंटों में भी देखा होगा। तो यहाँ पर दोस्तों 23 तारीख है और सन कौन सा था वो यहाँ पर हम सन सिलेक्ट कर लेते हैं 1997, ठीक है। मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ 1997 और सीधा भाई मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, कैलकुलेटर पे ओके कर देता हूँ, ठीक है। आपके सामने सब कुछ डेटा आ जाएगा, ठीक है। देखो रिजल्ट निकल के आ गया। मेरी एज भाई 25 साल देख सकते हैं, 25 साल हो चुकी है। मैं यहाँ पर पेंसिल ले लेता हूँ फिर आपको बता देता हूँ। 25 साल 9 महीने और 10 दिन का भाई मैं हो गया हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 25 साल 9 महीने 10 दिन का हो चुका हूँ। अब बात करें कि टोटल मंथ कितने हो चुके हैं मुझे, यानी कि मेरा जन्म उस दिन से और आज तक मुझे कितने दिन हो, मंथ हो चुके हैं, 309 मंथ मुझे भाई हो चुके हैं और साथ में 10 दिन भी ऐड हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर देख सकते हैं वीक कितने हुए भाई, मुझे 1344 वीक और 6 दिन हो चुके हैं। और डे की बात करें तो भाई 9414 दिन मुझे जन्म लिए हुए हो गए हैं, ठीक है। और आप अपना कैसा सर्च करोगे, देखो आपको क्या करना, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल, डालनी है। कैसे डालनी है आपको यहाँ पर दोस्तों क्या करना, अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी। जैसे कि मान लो कि काफ़ी भाइयों की भाई अप्रैल है, ठीक है, अप्रैल में उनका जन्म हुआ, अप्रैल यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं। और कौन सी डेट को हुआ, आप अपनी डेट यहाँ पर डाल देना। आप 1 के हुए, 10 के हुए, 15 के हुए, 22 के हुए, 23 के हुए, जो भी है, 30 के हुए, तो यहाँ पर हम डाल देते हैं मान लो 15। और कौन से सन में, सन में आप यहाँ पर डाल देना। जैसे कि भाई देखो कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ 2000, ठीक है। फिर यहाँ पर हम डाल देते हैं 2000, ठीक है। और फिर हम यहाँ से कर देते हैं ओके। फिर आपके सामने पूरा लिख के आ जाएगा। देखो यहाँ पर सब कुछ आपके सामने शो हो जाएगा कि भाई मैं 22 साल का हो चुका हूँ, 22 साल 7 महीने 18 दिन का हो चुका हूँ और मैं भर्ती के लिए एलिजिबल हूँ, ठीक है, भर्ती के लिए एलिजिबल हूँ। और बात करें भाई मंथ की तो दो सौ इकहत्तर, दो सौ इकहत्तर मंथ 18 दिन मुझे हो चुके हैं। तो भाई ऐसे आप पता कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे आप पता कर सकते हैं कि आप अगली भर्ती के लिए एलिजिबल हो या नहीं हो। तो ये एज कैलकुलेटर आप अपने क्रोम में जाकर डालना, ठीक है, क्रोम को ओपन करना, ऊपर टैब पर लिखा होगा, ठीक है, उस पर आप एज कैलकुलेटर डालना और अपनी डेट ऑफ बर्थ डालना, तो आपको पता चल जाएगा कि भाई मैं कितने साल और कितने मंथ का हो गया हूँ। तो यही आज की वीडियो में इतना ही था। काफ़ी भाइयों के जो भी, क्योंकि ऐस-, इसको लेकर भाई बहुत सारे मैसेज आते रहते हैं, मैं आपको बता नहीं सकता, तो आपको सिर्फ ये छोटा सा काम करना, आपको पता चल जाएगा मैं कितने साल, कितने महीने और कितने दिन का हो गया हूँ। तो आज की वीडियो में यही था और आज की वीडियो को एंड करते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है, जो भाई चैनल पर नया, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।